गैस ओपो की तरफ से ओपो रेनो 2 रिलीज होने के बाद ओपो इसी लाइनप का एक नए डिवेस लॉंच कर सकता है जिसका नाम हो सकता है ओपो रेनो 3 जहां आपको इस डिवाइस में 4 यर कैमरा का सटप देखने को मिल सकता है तो गैस आगे हम बात करेंगे इस वीडियो में ओपो रेनो 3 के कुछ स्पेसिफिकेशन, प्राइज और रिलीज डेट के बारे में तो कोई सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फोन के बैक साइट की तो यहां आपको ओपो रेनो 3 में ग्लास बैक फिनिसिंग देखने को मिल सकती है ग्लोसे ग्रेडिन फिनिसिंग के साथ और इस फोन में 4 कैमरा देखने को मिल सकता है जहां प्रामरी सेंसर होगा 64 मेपिक्सल का सोनी IMX 586 सेंसर के साथ और 16 मेपिक्सल का एक अल्टरा वाइड लेंस और 12 मेपिक्सल का एक टेली फोटो लेंस और साथ में 5 मेपिक्सल का एक डेप सेंसर देखने को मिल सकता है और यहां की साइड में आपको कॉर्णी गोरिला ग्लास का भी प्रोटेक्शन दिया जा सकता है और गाइस अब बात करी जाए इस फोन के फ्रंट साइड तो इस फोन में आपको 6.6 इंचेश की फुल व्यू सूपर एमेलोड एच्डी प्लस की डिस्प्ले देखने को मिल सकती है जिसका रेजलिशन 1440 इंटू 2400 पिक्सल होगा जो की काफी हाई लेवल की डिस्प्ले होने वाली है और यहां आपको कॉर्णी गोरिला ग्लास 6 का भी प्रोटेक्शन दिया जा सकता है और गाइस आप बात कर ले इस फोन के फ्रंट कैमरे की तो यहां सेल्फी के लिए आपको पॉप अफ अप्शन देखने को मिल सकता है जो की 25 मेर पिक्सल का पउप सेल्फी कैमरा होगा तो गईस ओवराल काफी अच्छा कैमरा देखने को मिलने मलना है इस डिवाइस के साथ में और डिस्पले में आप कोई भी गेम आराम से खेल पाएंगे आपको कोई भी लाग या हीटिंग इशूद और घंगिक प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि यह काफी हाई लेवल का प्रोसेशर माना जाता है और अब बात कर जाए इस फोन के अधर फीचर के बारे में तो इसमें आपको 3. 5.5 mm का ओडियो जैक और चार्जिंग के लिए टाइप सी पोर्ट देखने को मिल सकता है और इस बार डॉल्बी एट्मॉस इस्टोरियो का भी सपोर्ट दिया जा सकता है और इस बार आपको आई पीसी 68 का सेक्टिफिकेशन भी देखने को मिलेगा जो कि आपके फोन को अब बात करें इस फोन के इस टोरिज की इसका दो वैरियंट देखने को मिलेगा 8128 GB और 10256 GB और अब बात करें इस फोन के प्राइज की तो इसका स्टार्टिंग वैरियंट यानि 8128 GB वाला मॉडल 25-26 एक पर लॉंच हो सकता है और जो इसका हाइली वैरियंट होगा यान 10256 GB वाला मॉडल 25-30,000 की प्राइज पर देखने को मिलेगा और अब बात करें फाइनल मुद्य की तो यहां पर फोन 2020 में रिलीज हो सकता है बट लांचिंग के बारे में कंपनी की तरफ से कोई भी ऑफिशल कन्फरमेशन नहीं है बट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यह फ और इसी तरह की फर्दर अबडेट के लिए आप मारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरी इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में